दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जो है बिहार शिक्षक भर्ती की जो परीक्षा ली गई थी उसका अब जो है कट ऑफ जारी कर दिया गया है। ये कट ऑफ जो है वो सभी कैटेगरी के लिए, अर्थात आपका क्लास वन टू फाइव, नाइन टू टेन और इलेवन ट्वेल्थ, इन सभी एग्जामों का जो कट ऑफ है वो सभी जारी किया गया। साथ ही और भी कुछ नोटिफिकेशन दिए गए हैं, तो उन सभी को हम लोग जो है डिटेल में देखेंगे। पहले हम लोग देख लेते हैं कट ऑफ का कि कितना जो है वो कट ऑफ गया है। तो आप यहाँ पे अगर देखोगे तो दिया हुआ है कि स्कूल टीचर रिटन एक जो एग्जाम लिया गया था, तो उसमें अगर आप बात करो क्लास वन टू फाइव का, तो इसमें आपको तीन कैटेगरी देखने को मिलेगा, एक जनरल सब्जेक्ट, उर्दू और बांग्ला। तो अगर आप जनरल सब्जेक्ट के ऊपर बात करो तो उसमें जो है जनरल कैटेगरी का सिक्सटी सेवन कट ऑफ गया, वहीं जो फीमेल है उसका फिफ्टी सेवन और ई डब्ल्यू एस जो है वो फिफ्टी सिक्स मेल का है और फीमेल का फोर्टी एट है। वहीं अगर बात करें बीसी की, तो बीसी का जो है साठ कट ऑफ है मेल का, जबकि फीमेल का जो है वो पचास कट ऑफ है। और आप देख सकते हैं ई बी सी जो है उसका कट ऑफ जो है वो फिफ्टी फाइव मेल और ई बी सी फीमेल जो है वो फिफ्टी फोर है। मतलब फीमेल का अगर देखा जाए तो यहाँ पे कट ऑफ जो है ई बी सी का खासकर वो काफ़ी कम हो गया और एस सी का तो और भी आप देखोगे तो आपका काफ़ी कम हो जा रहा है। अब बात है कि इतना ज़्यादा कट ऑफ जो है क्या वो सही है या नहीं है। देखो पेपर का अगर लेवल है तो आप सबको मालूम है कि पेपर वन जो है वो जो मे बॉयज़ के लिए था वो उसका जो लेवल है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट था। वहीं अगर फीमेल का देखें तो बॉयज़ के कंपेरिजन में जो है फीमेल का थोड़ा सा जो एग्ज़ाम का लेवल था वो डाउन था, लेकिन यहाँ पे जो आपका कट ऑफ दिया गया है वो एग्रीगेट दिया गया, यहाँ पे सेपरेट नहीं किया गया, ये ओवरऑल आपका कट ऑफ जारी किया गया। ठीक है, दूसरी बात ये कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कट ऑफ जो है आपको ज़्यादा जाने का एक रीज़न ये भी है कि जो आपका एग्ज़ाम के बाद सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो एक ही बार, एक ही एग्ज़ाम के बाद जो है वो वन एग्ज़ाम के बाद आपका सिलेक्शन हो रहा है। ऐसा नहीं है कि इसके बाद कोई आपका टाइपिंग टेस्ट हो या फिर इंटरव्यू टेस्ट हो। तो वैसे में क्या है कि बहुत सारे जो टैलेंटेड स्टूडेंट है वो वो इसमें जो है आपका कट ऑफ को इंक्रीज किया। साथ ही आपका जो नियोजित शिक्षक पहले से जो है वो टीचिंग लाइन में है तो उनका भी क्या है कि वो लोग भी इसमें जो है पार्टिसिपेट किया। तो उन सभी कारणों से यहाँ पे आपको जो कट ऑफ है वो थोड़ा सा इंक्रीज आपको देखने को मिल रहा है। और उर्दू की अगर बात करें तो वहाँ भी आपको जनरल का फिफ्टी फोर है और फीमेल का जो है फोर्टी देखने को मिल रहा है। ठीक है, अगर आप बात करें क्लास नाइन टेंथ की, तो क्लास नाइन टेंथ में अगर आप आइएगा तो सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट थे वो आपके सोशल साइंस वाले में थे, तो वहाँ पे जो कट ऑफ है वो सबसे ज़्यादा भी गया है। सेवेंटी फोर जो है सोशल साइंस का कट ऑफ गया और मेल का, जबकि फीमेल का जो है सिक्सटी सेवन है। वहीं ई डब्ल्यू एस सेवेंटी और फीमेल ई डब्ल्यू एस जो है वो सिक्सटी टू। वहीं अगर बी सी की बात करें तो सेवेंटी टू जो है वो आपका बी सी मेल का है और फीमेल जो है वो सिक्सटी थ्री है। ठीक है, तो यहाँ पे भी जो है कट ऑफ काफ़ी हाई गया है और इसकी उम्मीद जो है वो लगाई जा रही थी क्योंकि जो आप प्राइमरी का जो एग्ज़ाम हुआ था पीआरटी का, तो पीआरटी के कंपैरिजन में जो है इसका थोड़ा सा जो है वो लेवल मिला जुला था, मतलब उससे थोड़ा सा कम आप बोल सकते हो, और क्लास नाइन टेंथ के अकॉर्डिंग जो है, लेकिन फिर भी कट ऑफ जो है वो काफ़ी यहाँ पे रहा है। उसी तरीके से आप अगर देखोगे तो मैथ का भी सेवेंटी टू गया है और साइंस का जो है वो थोड़ा कम गया है, कंपेरिजन अगर देखो तो काफ़ी कम है। और यहाँ जो एनए का मतलब है, एनए का मतलब आयोग के द्वारा बाद में बताया गया कि एनए जहाँ जहाँ भी लिखा हुआ है उसका मतलब ये है कि उसके जो है अभ्यर्थी जो है आयोग को प्राप्त नहीं हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एनए का अर्थ है अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं है, मतलब साइंस की जो है फीमेल अभ्यर्थी जनरल कैटेगरी में आपका यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, इसलिए यहाँ पे एनए लिखा हुआ है। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक, साइंस में फीमेल अभ्यर्थी जो है वो नहीं है, या फिर उन्होंने जो है वो इस जनरल कैटेगरी में कट ऑफ पार नहीं किया होगा। वहीं E B A W S में देखोगे तो आपका 48 कट ऑफ गया है साइंस में ए डब्ल्यू एस का, और बी सी की अगर बात करें तो बी सी का जो है आपका 45 है और ई बी सी का जो है 41 गया है। तो यहाँ भी ये जो है थोड़ा सा कट ऑफ जो है यहाँ पे आपको कम देखने को मिल रहा है। उसी तरीके से आप बाकी के सब्जेक्ट को भी यहाँ पे देख सकते हैं, इन सारे का कट ऑफ दिया हुआ है। इसके बाद अगर बात करें क्लास इलेवन ट्वेल्थ की, तो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जो ज़्यादा स्टूडेंट आपको देखने को मिलेंगे, अगर आप लैंग्वेज पेपर की बात ना करें, लैंग्वेज पेपर के अलावा अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे आपको हिस्ट्री वगैरह का जो है, ठीक है, सोशल साइंस जो सब्जेक्ट था उसमें आप अगर आप देखो तो ज्योग्राफी का जो है फोर्टी गया, इकोनॉमिक्स फोर्टी फोर है। उसके बाद फिर आपको देखने को मिलेगा political science thirty nine, home science forty nine. तो ओवरऑल अगर आप देखा जाए तो इन सभी में सबसे ज़्यादा जो आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा वो आपको हिस्ट्री का देखने को मिलेगा, क्योंकि जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो सबसे ज़्यादा आपका इसी सब्जेक्ट में देखने को मिलते हैं, इसलिए यहाँ पे जो कट ऑफ है वो काफ़ी हाई गया है, वो भी मेल कैटेगरी में। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो काफ़ी डिफरेंसेज है मेल और फीमेल में, ठीक है। तो मेल का जहाँ पे आपको सत्तर पे हो रहा है, वहीं फीमेल का जो है थर्टी नाइन में ही वो चयन हो गया है आपका हिस्ट्री सब्जेक्ट पे। उसी तरीके से जो है ई डब्ल्यू एस में जो है एन ए है, मतलब महिला अभ्यर्थी जो है ई डब्ल्यू एस में नहीं मिली है। और फिर ई बी सी है, ई बी सी का जो है फोर्टी वन गया है कट ऑफ। उसके बाद फिर बी सी का अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फोर्टी फोर है, मतलब सबसे ज़्यादा अगर आप देखो तो हिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे जनरल का जो कट ऑफ है वो बाकी कैटेगरी के तुलना में काफ़ी ज़्यादा मतलब चला गया। बीस तीस नंबर अगर आप देखो तो यहाँ पे जो है डिफरेंसेज आपको देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ जो है बाकी के सब्जेक्ट में ऐसा नहीं है, लेकिन हिस्ट्री वाले सब्जेक्ट में खासकर आपको ये पैटर्न देखने को मिल रहा है। ठीक है, वहीं अगर हम लोग बात करें बाकी के सब्जेक्ट में तो साइंस वाले में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ भी जो है वो थर्टी नाइन ही कट ऑफ गया है। ठीक है, बाकी के जो अभ्यर्थी है यहाँ पे अवेलेबल नहीं मिले हैं। इसके अलावा आयोग के द्वारा कुछ और भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया हुआ है। ये बता रहे हैं कि वैसे अभ्यर्थी जिनका जो है कट ऑफ का अंक जो कट ऑफ है वो प्राप्त हुआ है, परंतु उनका रोल नंबर जो है वो सफल अभ्यर्थियों के सूची में शामिल नहीं है। तो इसका कारण ये बताया जा रहा है कि जो लिखित परीक्षा की कुल प्राप्तांक है वो या तो उनका जो है कट ऑफ के बराबर उनका नंबर आया होगा, ठीक है, और ऐसे में क्या है कि उम्र पहले का उम्र और उम्र में समानता होने पर देवनागरी जो नेम का अल्फा अल्फ़ाबेट है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे उम्मीदवार का चयन को वरीयता दिया गया है। ये चीज़ यहाँ पे आयोग के द्वारा बताई जा रही है। साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि आरक्षण कोटि के कट ऑफ अंक से अधिक अगर प्राप्त है, ठीक है, मान लो कोई अभ्यर्थी है जिसका लिखित परीक्षा में जो उसका आरक्षण कोटि है जैसे बीसी है तो बीसी का कट ऑफ से अधिक अंक प्राप्त है, फिर भी उसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो सत्यापित नहीं हुआ है, उसके कारण उसका जो है अभ्यर्थता समाप्त हुई है। या फिर अगर उसने जो है लैंग्वेज पेपर में अगर वो सफल नहीं हुआ है तो उसको जो है वो परीक्षा फल में सफल घोषित नहीं किया गया। तो यहाँ पे आयोग के द्वारा सारी चीज़ों को जो है क्लियर करने का प्रयास किया गया। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आयोग ने एक और लिस्ट जारी किया, जैसे आपका जो है क्लास नाइन टेंथ के जो स्टूडेंट है, ठीक है, तो क्लास नाइन टेंथ के जो भी लड़के हैं जो कि आपका पेपर क्वालिफाई नहीं किया है, कौन सा, तो लैंग्वेज पेपर जो है अगर वो क्वालिफाई नहीं किए हैं तो लैंग्वेज क्वालिफाई करने का मतलब अगर तीस मार्क्स नहीं लाए तो वो लोग जो है यहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर दिया गया और उनका यहाँ पे लिस्ट जारी किया गया। ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे देखो कुछ लोग तो यहाँ पे एबसेंट दिख रहा है और कुछ लोग जो है वो क्वालिफाई नहीं किए हैं सब्जेक्ट में। ठीक, तो ये चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। यहाँ पे एक चीज़ और देखने को मिला है कि जो लैंग्वेज पेपर के अलावा जो है जैसे कि साइंस हो गया जिनका साइंस था, या फिर जो बाकी के जो सब्जेक्ट थे वो लोग भी अगर क्वालिफाई नहीं हुए लैंग्वेज पेपर में तो उन लोगों का भी यहाँ पे रिजल्ट पेंडिंग कर दिया गया, अर्थात वो लोग जो है डिसक्वालीफाई हो गए। यहाँ पे ये चीज़ें आयोग के द्वारा बताई गई है। आप अगर उसके होम साइट पे जाओगे तो वहाँ पे भी आपको पूरा लिस्ट मिल जाएगा कि कौन से नाइन टेंथ के अभ्यर्थी है जो कि मेरिट लिस्ट में नहीं आए, कारण कि उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाया या फिर वो नहीं करवा पाए। उसी तरीके से इलेवन ट्वेल्थ का दिया हुआ है, नाइन टेंथ का दिया हुआ है कि कौन कौन जो है लैंग्वेज पेपर को क्वालिफाई नहीं कर पाए या एबसेंट रह गए। उसी टाइप से क्लास वन ट्वेल्थ के कौन से अभ्यर्थी है जो कि क्वालिफाई नहीं कर पाए लैंग्वेज पेपर को, उन सारी चीज़ों को यहाँ पे आयोग के द्वारा बताया गया है। तो आप इन चीज़ों को जो है आप जाके देख सकते हैं।
आपको सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको और भी चीज़ें इससे के रिलेटेड जानना है तो आप जो है चैनल पे अपडेटेड रहिए, वहाँ पे सारी जानकारी आपको जो है वो समय समय पे उपलब्ध करवाई जाती है। Thank you.